तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और नए podcast में। आज हमारे साथ है sheebu krishandasi जी और इनके बारे में इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये krishna जी के भक्त तो है ही, जो कि इनके पहनावे से दिख रहा है। ये krishna जी राधा रानी जी के बहुत बड़े भक्त हैं, लेकिन ये पैदा हुए थे एक मुस्लिम फैमिली में। तो आज हम इनसे जानेंगे कि कैसे krishna जी की भक्ति ने इन्हें अपनी तरफ खींचा और क्या-क्या चैलेंजेस इनको डेली लाइफ में आते हैं, अ, क्योंकि इन्होंने ऑफिशियली अपना religion change करा है। तो शुरू करते हैं। Welcome sir, Radhe Radhe, जय श्री राधे।
जय श्री राधे, जय श्री krishna सभी को।
तो भाई ये बताओ कि शुरुआत से चलते हैं, आपके बचपन से कैसे krishna जी आपकी ज़िंदगी में आए, कैसे वो उन्होंने आपको अपना बनाया, थोड़ा बताओ।
स्टार्टिंग करो अपने गांव से, आप कहाँ से आते हैं?
मैं आ, वैसे बिहार से आता हूँ। गोरखपुर के पास एक जगह है बीटीएच करके, बेतिया भी बोलते हैं उसको। और मेरा जो पूरा बचपन है वो मेरी नानी के वहाँ बीता हुआ है। तो 2011 में मेरी नानी चली जाती हैं, गुजर जाती हैं, तो फिर मेरे मामा मामी मुझे दिल्ली लेकर आ जाते हैं कि लोग कहेंगे कि बुढ़िया मर गई है तो इसको छोड़ दिया। तो आने के बाद फिर मुझे वहाँ पे लाके मुझे काम पर बिठा दिया गया कि मेरी ग्यारह साल की एज थी उस टाइम पे, मेरा टू थाउजेंड का बर्थ है। तो उसके बाद से मैं वहाँ काम पे जाता था और मेरे ख्याल नौ बजे से लेके आठ बजे तक वहाँ पे पैकिंग हुआ करती थी चीज़ों की, जैसे दलिया वगैरह ये सारी चीज़ें होती है ना, उसकी होती थी।
क्या काम करते थे आप उस टाइम?
और उस टाइम पे सैलरी मेरे ख्याल दो हज़ार रुपये थी मेरे ख्याल, उस टाइम पे दो हज़ार की थोड़ी कीमत थी। तो उसके बाद से धीरे धीरे चलता गया, महीना बीता, छः महीना बीता, साल बीता। फिर धीरे धीरे एक मुझे वहाँ पे एक चीज़ दिखाई दी कि वहाँ पे एक पन्नी आया करती थी krishna पन्नी के नाम से। तो उसके ऊपर krishna जी की छोटी सी छवि बनी हुई थी और वह हैंगर होता है ना, तो उस पर टंगा हुआ था कि हैंगर के ऊपर। तो मुझे बार बार ऐसा लगता कि वो मुझे देख रहे हैं और मैं बार बार पलट के देखता। और उसके बाद से फिर मुझे लगता है कभी वो आँख मारे, मैं ऐसा मुझे कई बार हुआ, मुझे लगा मेरा बहम है।
कि वो आँख मार रहे हैं आपको।
हाँ, वो आँख मार, पोस्टर कैसे मार सकता है, मुझे लगा मेरा बहम है। फिर उसके बाद से मुझे ये लगा कि भाई आ, फिर मैंने आंटी को बोला, आंटी देखो ना ये ऐसा हो रहा है। आंटी कह रही ऐसा कुछ भी नहीं होता। शायद आंटी को लगा कोई बच्चा कुछ भी बोल रहा है। तो फिर मैं बैठा बैठा काम करता था, फिर बात आई गई होगी, फिर वो मुझे ऐसे होता डेली मेरे साथ ऐसा होता। और फिर उसके बाद से अंदर से एक भाव आया कि मैं अब लाइट बंद करके जा रहा हूँ, ये अकेला रह जाएगा। तो मैं उस चिट को उखाड़ के, हालांकि हर पन्नी के ऊपर चिट चिपकी हुई थी, पर वो एक ही चिट मुझे लगता था कि मेरे को देख रहा है। तो मैं उसको उखाड़ के घर ले जाता, ले आता। और उसके बाद से दोपहर की जो रोटी होती थी ना, तो वो मैं उनको खिलाया करता था। मैं हालांकि लहसुन लहसुन
उस चिट से, चिट पे आप रोटी लगाते थे फिर?
नहीं नहीं, मैं ऐसे रोटी निकाल के आधी और मैं रख दिया करता था। और उनको आ, जो कबड़ से आते हैं दुकानों में सामान रखते हैं, वो एक कबड़ खाली करके साफ़ करके वहाँ रख देता था मैं उनको, ठीक है। और मैं इवन शाम टाइम, शाम के टाइम पर रोटी गायब हो जाती थी और मुझे नहीं पता कि वो चूहा खाता था या क्या खाता था।
अच्छा।
हाँ, ये काफ़ी लोगों को लगेगा कि वो है, पर ये चीज़ मेरे साथ हुई है।
तो आ, ऐसा डेली चलता रहता। तो आंटी मेरे को एक बार पूछी कि तू सारी पर्चियाँ ख़राब करता है, इसमें क्या सब्जी लगा रखी है तूने? मैं कहा आंटी मैं इनको खाने को देता हूँ, शाम तक खा जाते हैं। आंटी को लगा नहीं, मैंने कहा कह चूहा खा, मैं कहा आंटी अगर चूहा खाता तो चूहे की कुतरने की होती है, कहीं ना कहीं कुतरता है, यहाँ चूहा कहाँ है, यहाँ तो है ही नहीं। तो आ, फिर आंटी से ऐसे ही है, जाने दो कोई बात नहीं, काम कर रहे करने दो <laughs> अपना। तो आता जाता था। फिर उसके बाद से एक दिन आ, मैं ऐसी रात का खाना मैं घर से खिला रहा था, तो मेरे घर पे ना एक्चुअली नॉनवेज हमारे वहाँ तो अच्छा खाने का मतलब होता है मुस्लिम में कि नॉनवेज। अगर मैं पहले भी था ना कि अगर मैं कहीं जाता था, मतलब घर कई बार बचन जाना होता था मम्मी में से मिलने, तो सबसे पहले <laughs> वो चिकन वगैरह मेरे आगे ला के रखेंगे कि तेरे लिए बढ़िया बनाया, तो इतनी इतने दिन बाद आया तो मैं नहीं खाऊंगा। वो अचंभा करेंगे कि कैसे नहीं खाता तू, तू हिंदू बन गया क्या?
अच्छा, वो उस टाइम पे ये बोलती थी कि तू हिंदू बन गया।
हाँ तू हिंदू बन गया क्या कि तू नहीं खा रहा है? आ,
तो आपके अंदर से ही आता था कि नहीं नहीं खाना या कुछ कुछ फीलिंग भी आती थी, क्या आता था?
नहीं खाना। जैसे कि ना आ, ये चीज़ होता है कि जब हम इस तरफ जाते हैं ना तो अपने आप हमारे को अच्छा नहीं लगता ये चीज़ें। उसकी स्मेल, आमलेट की स्मेल से भी ऐसा लगता है जैसे वॉमिटिंग हो जाएगी। आपको धीरे धीरे चीज़ ऑटोमेटिकली होने लग जाएगा। और मैंने इसलिए भी छोड़ा कि भाई किसी भी चीज़ के जान नहीं ले सकते हम, ठीक है, क्योंकि एक चीज़ है ना कि हम इंसान को बनाया नॉनवेज खाने के लिए नहीं गया है, क्योंकि कुत्ता चाट के पानी पीता है तो नॉनवेज खाता है, हम घूंट भर के पानी पीते हैं, कबूतर भी घूंट भर के पानी पीते हैं, गाय भी घूंट भर के पानी पीते हैं, तो ये मांसाहारी नहीं है ये चीज़, तो इंसान भी ऐसी है।
हम्म।
तो मुझे लगता था कि मैं शायद मुझे नहीं खाना, तो बहुत अचंभा करते थे कि ये क्या हो रहा है, तुझे क्या हो गया है। फिर बात आई गई हो गई कि नहीं खाता। कई लोग कहते थे अच्छा है, कई लोग कहते कि बाप रे पता नहीं कैसे नहीं खाता। मेरे मुंह पे तो बोल देते थे अच्छा था, पीठ पीछे बोलते अरे वो उसका लड़का नॉनवेज, मुझे लग रहा है हिंदू बन गया दिल्ली में जाके।
अच्छा, ऐसे बात फैल थोड़ी थोड़ी फैलने लग गई ये वाली।
हाँ, थोड़ी थोड़ी आस पड़ोस में ये था कि आ, वो था मैं, हाँ ये मेरी टैटू बनी हुई ना, तो मेरी बॉडी में पूरी कुछ नहीं देखती पब्लिक को, अरे ये टैटू, ये मैंने दो हज़ार पंद्रह में वैष्णो देवी में बनवाया था।
ये कब बनवाया था आप? अच्छा।
हाँ, कि फर्स्ट टाइम मुझे मेरे अंकल आंटी मुझे वैष्णो देवी ले गए थे, पर मेरी जिद थी कि पहले मैं वृंदावन जाऊंगा, वहाँ पे जाके देखूंगा ठाकुर जी कैसे दिखते हैं तब जाऊंगा। तो पहले वैष्णो माता का बुलावा आया तो मैंने वहाँ पे बनवाया था। तो ये जो चीज़ है ना, अरे मुझे आ, मेरे घर वाले ना कपड़े वो निकाल के देते थे, एक टी शर्ट आया करती थी कि यहाँ अंगूठा में फंस जाया करता था, वो मुझे पहना के भेजा जाता कि नहीं मत जाइयो, और नमाज मतलब नमाज नहीं दिलेगा अगर आप अगर आपने टैटू बनवा रखा है तो नमाज नहीं, आपका नमाज नहीं वो होगा।
हाँ। मतलब आप मॉस्क में एंटर नहीं कर सकते नमाज पढ़ने के लिए
मतलब एंटर कर सकते हैं पर ऊपर वाला आपका नमाज कबूल नहीं करेगा।
अगर आपकी बॉडी पे टैटू है तो?
टैटू बनी है। हमने मर्द को आ, सोना हराम बताया गया कि सोना नहीं पहन सकते इस्लाम में।
अच्छा। अच्छा।
हाँ ये चीज़ है।
तो आ, कोई भी टैटू हो, बी it
कोई भी टैटू हो, किसी भी तरीके से हो, या आपने अल्लाह लिखवाया हो या कोई दुआ लिखवाया हो, आप नहीं लिखवा सकते।
वो वाली टी शर्ट पहन के आप जाया करते थे, फिर उसके बाद?
उसके बाद क्या होता था कि आ, फिर भी कहीं ना कहीं निकल ही जाता था, दिख जाता था। सब लोग बोलने लगे कि हिंदू बन गया है, और कई लोग फिर घर वाले बोलते थे अरे वो हिंदू के वहाँ काम करता है ना तो थोड़ा बहुत आ जाती है सर।
धीरे धीरे अपने गाँव मोहल्ले में रहेगा तो ठीक हो जाएगा अपनी इज्जत के लिए। तो ये जो चीज़ है ना, ये मेरे अंदर बढ़ती जा रही थी, कम तो हो नहीं रही थी। और आ, क्या हुआ कि एक बार होली का टाइम था और मैं गांव में था और मुझे कृष्ण जी के साथ होली खेलनी है। और मैं क्या हुआ कि मैं सुबह पाँच बजे मैंने कहा मैं जा रहा हूँ नमाज़ पढ़ने, सुबह की नमाज़ होती है। तो कह रहे क्या बात है तेरे अंदर क्या? मैं कहा हाँ मैं भी सोच रहा हूँ कि अल्लाह दिन की राह पे चलूँ। तो आ, मैं सुबह पाँच बजे निकल गया। निकलने के बाद आ, मैं बिहार में वहाँ पे एक लाल बाज़ार करके जगह है बी टी एच में, वहाँ पे एक मंदिर है, आ, बहुत पुराना कृष्ण जी का, मतलब सौ साल पुराना मंदिर है, राजाओं के ज़माने का मंदिर था। तो मैं वहाँ से तो मैं चला गया। जाने के बाद मैंने उनको बोला कि मुझे कान्हा जी को रंग लगाना है, तो कह रहे नहीं आप अंदर नहीं जा सकते विग्रह में। मैं कहा नहीं मुझे तो जाना है, पर थोड़ा सा मैंने बहुत मिन्नत करी। आठ बज गया मुझे, पाँच बजे सुबह से आठ बज गया, पर पंडित जी ने मना कर दिया कि नहीं अंदर नहीं जा सकते। फिर लास्ट टाइम पे एक पता नहीं वो मेरे ख्याल ठाकुर जी होंगे, उन्होंने आया कि कोई बात नहीं, जब बच्चा इतना ही जिद कर रहा है तो जाने दो। तो उन्होंने अपनी जो धोती है ना वो दी कि बांध के तब विग्रह में जाओ, मैं रंग लगा कर आया। और जब मैं वहाँ से निकला ना तो वहाँ हमारे मोहल्ले में किसी की दुकान थी, उन्होंने मुझे निकलते हुए देख लिया।
अच्छा।
हाँ, उन्होंने मुझे निकल निकलते हुए देख लिया। फिर घर में बात आई, घर में बात आई तो फिर घर वाले फिर मुझे समझाने लग गए। फिर मुझे आ, बोलने लग गए कि अरे तूने ये करे, तू यहाँ पे भी आके यही सब काम करेगा तो हमारी और वो करवाएगा यहाँ पे, तूने ये क्यों करा, हमारे घर में ये सब नहीं चलेगा। और मुझे उनके घर में रहना भी नहीं था, वो तो ज़बरदस्ती का एक सौदा चल रहा था। तो उसके बाद से फिर कि मुझे लगा कि मुझे यहाँ नहीं रहना, मैं फिर जाता ही नहीं था, बहुत कम मैं जाता हूँ। और अब भी अब तो बिल्कुल बंद ही हो गया, बाइकआउट ही हो गया। अब तो कहते हैं कि अगर आ गया तो हम तुझे मार देंगे।
अच्छा।
हाँ
तो आपका वहाँ से निकलना कैसे हुआ, एक बार वो बताओ आप।
मेरा
कंप्लीटली जो फाइनली ये सब कुछ छोड़ के आपने डिसीजन लिया कि मैं यहाँ से बाहर निकलता हूँ।
नहीं, पहले तो मैं एक्चुअली दिल्ली में ही अलग हो गया था, क्योंकि मुझे मामा मारते थे, मेरे आ, सर सूज जाया करते थे ज़मीन में, ऐसे यूँ करके मारा करते थे उस टाइम पे। अब वो नहीं है, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे।
जस्ट because आप भक्ति करते थे इसीलिए, यही एक रीजन था।
हाँ हाँ, इसीलिए इसीलिए अब वो रहे नहीं, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। तीन चार महीने बाद चले गए। मैं तो मेरे मेरे मन में उनके लिए कुछ भी नहीं है, क्योंकि एक भक्त के मन में ऐसी अगर कोई बात चले तो कुछ नहीं, वो जो चला गया भगवान उनकी आत्मा को शांति दे और वो जहाँ भी हो अच्छे हों। पर आ, शायद एक चीज़ मैं ये भी मानता हूँ कि कुछ बुरा के साथ अच्छा भी होता है, अगर वो नहीं लेकर आते हैं तो शायद मुझे ठाकुर जी नहीं मिलते, ये चीज़ तो है।
हम्म।
सही बात है।
तो उस टाइम पे वो चलता था, कभी मामियाँ कान भर देती थी कि फ़लाना जगह वो जन्माष्टमी का एक बार व्रत आ गया था, उस टाइम पे मैंने वो पड़ोस में एक आंटी रहती थी तो उनके वहाँ मंदिर वंदिर था, मैं ठाकुर जी को उनके वहाँ एक उनके वहाँ भी एक फ़ोटो लगी थी तो मैं देखने उखने जाता था कई बार। तो आ, मैंने उन्होंने मुझे मामा ने कहा कि चल खाना खा ले। मैंने कहा नहीं मामा, मैंने आंटी के वहाँ खाना खा लिया, आज जन्माष्टमी था ना, तो तूने क्यों खाया, अपने घर में नहीं बना हुआ था ये वो फलाना ढिमकाना सौ ऐसी चीज़ें। फिर उसके बाद से मुझे व्रत खोलना था, मुझे उस टाइम पे फर्स्ट व्रत था कि मैं कैसे खोलूँ।
हम्म।
तो मैं आ, जब गया गेट के नीचे तो मैं देख रहा हूँ क्या कि ताला बंद है। फिर दूसरी छत से कूद के फिर मैं मंदिर गया, वहाँ प्रसाद बट रहा था, जैसे धनिया का और वो चना अमृत बटता, फिर उससे व्रत खोला मैंने। तो इस टाइप की चीज़ें मेरे साथ चलती रहती थी, मतलब एक डर निकल गया था अंदर से। और उसके बाद से दिल्ली में भी कई ऐसे मामा के फ्रेंड आएंगे जो कोई छत पे लेके जाएगा, कोई इधर समझाएगा, कोई उधर समझाएगा। और सपोज एक चीज़ मैंने देखी है कि जिन्होंने मेरे साथ गलत करा है, एक तो मुझे बहुत ज़्यादा उसने डरा दिया, तो वो मेंटली, मतलब मेंटली हो गया, पता नहीं भगवान जाने, मैं नहीं कहूँ, मामा मेरे चले गए। मैं इसलिए बहुत ज़्यादा भैया मैं बहुत ज़्यादा डरता हूँ कि मेरे मुंह से कभी किसी के लिए अपशब्द या कुछ गलत, जो मेरे साथ गलत भी करता है, घर वाले भी हैं कई बार बोलते हैं, मम्मी को बहुत सारे बोलते हैं कि ऐसा है वैसा है फलाना। और एक तो अफवाह ज़्यादा फैले कि योगी जी ने मुझे सात लाख रुपए दिए कन्वर्ट होने के लिए।
अच्छा।
हाँ हाँ, अरे मुझे देते तो मैं वृंदावन में प्लॉट खरीदता और वहीं रहता, पर मुझे मिले ही नहीं।
क्या बात कर रहे हो?
<laughs>
लगे हाथ मिल भी जाते, मेरा भला हो जाता।
और इस टाइम पे जो आपके दोस्त यार थे, बने होंगे जो आपके, जो कि जब आप कन्वर्ट हो थे, वो कैसे, वो, उनका क्या बिहेवियर था?
हम्म। उनका बिहेवियर क्या था कि जब लोगों को डाउट था कि हिंदू है, हिंदू में है नहीं है, ये डाउट था। क्लियर होने के बाद सबने ब्लॉक कर दिया, सबने अपने आप को वापसी बुलाना स्टार्ट करा कि तू वापस आ जा भाई, तू भटक गया है, तू अल्लाह दीन के रास्ते पे आ, तुझे दोज़ख नसीब होगी, जहन्नम के आग में चलेगा। अभी आप मेरी वीडियो पे जाके देखोगे तो पूरा कमेंट आता है कि जहन्नम की आग में जाएगा। मेरी माँ की इतनी गंदी गंदी गालियाँ बकते हैं ये लोग, और पता नहीं किसको बकते हो, मेरी माँ को बकते हो या अपनी बहन बेटी को बक रहे हो? मैं तो देखो सनातन में हूँ, मेरी माँ तो इस्लाम में ही है, पर मुझे इस चीज़ का बहुत वो लगता है कि किसको बकते हो तुम, वैसे तुम अपने आप को ईमान वाले कहते हो, वैसे माँ बहन की इतनी गंदी गंदी गालियाँ, मैं इसमें मैं गालियाँ देख के मैं सुनता हूँ कि भगवान मैंने ऐसा क्या कर रखा है जो मेरी माँ को इतनी गालियाँ पड़ रही है। फिर बाबा प्रेमानंद जी को सुनता हूँ तो उससे ये आती है कि सब कर्मों का सजा, कुछ कर्म करे होंगे मैंने जो आज मुझे मिल रहा है ये सब सुनने को।
तो भाई भक्ति की बात करते हैं फिर आपने कब सोचा कि मैं अब ऑफिशियली अपना धर्म परिवर्तन कराता हूँ? उस प्रोसीजर के बारे में बताओ, कहाँ पे होता है, कैसे होता है वो?
आ, मैं एक्चुअली क्या हुआ कि मैं 2018 में, 17-18 में मैं गांव फिर मैं चला गया सब कुछ छोड़ छाड़ के, पर मैं अपने लड्डू गोपाल लेकर गया हुआ था और मंदिर में मैंने रखवा दिया था, क्योंकि लाल बाज़ार के अंदर जो मंदिर था उससे मेरी अच्छी बॉन्डिंग थी, तो वहाँ मैं रखवा देता, तो मैं जाके दर्शन वगैरह करता था। फिर उसके बाद से मैं अपनी मौसी के घर में रहा करता था। मौसी के घर में तो एक मेरे मामा का लड़का लगता है और एक लड़का और था, उन्होंने मेरे बारे में उल्टी सीधी पता नहीं कैसी कैसी बातें जाके मौसी को बोला कि तुम तुम्हारे बारे में ये बोलता है, तुम्हारे बारे में वो बोलता है, ये इधर जाता है वो उधर, मतलब सारी फेक और झूठ बातें। फिर मौसी का जो लड़का था उसने मुझे कह दिया कि हमारे घर में तू नहीं रहे, तू जा सकता है यहाँ से। तो मैं वहाँ से आ गया। फिर एक एक मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, मामा लगता है, उन्होंने कहा था कि मारते हुए घसीटते हुए तुझे गाय का मांस खिलाऊंगा।
अच्छा।
और भगवान की कृपा देखिए कि आ, उसके बाद से मैंने डिसीजन लिया कि मुझे अब यहाँ नहीं रहना और मुझे अब यहाँ से जाना है। और जिस दिन मैं जन्माष्टमी के दिन निकला और उनको छः महीने के लिए जेल हो गई, उनको पुलिस मारते हुए घसीटते हुए लेकर गई।
क्यों?
आ, उन्होंने कुछ कर्म होते हैं जो ठाकुर जी देते हैं, तो वो तो ठाकुर जी की माया थी, पर मुझे इससे संतुष्टि मिली कि हाँ ठाकुर जी मेरे साथ हैं, क्योंकि मुझे इस बात का बुरा लगा था बहुत ज़्यादा।
तो फिर वो आप बता रहे थे तरीका क्या होता है जब
हाँ।
अगर हमें धर्म परिवर्तन करना होता है तो परिवर्तन तो हरिद्वार में गंगा का स्नान होता है, फिर उसके जो पूजा पाठ के जो प्रोसीजर होते हैं वो ब्राह्मण कराएगा आपका, और बाल भी मुड़वाते हैं।
आपने गए?
अच्छा, तो बाल भी मुंडवाए थे आपने?
हाँ,
और और क्या क्या हुआ था?
पर मैंने इस चीज़ को आ, वो नहीं करा था कि मैंने धर्म परिवर्तन कर लिया। मेरे को क्या किसी ने कहा था कि आ, तुम अंदर अंदर धर्म परिवर्तन कर लो, क्योंकि अगर ठाकुर जी को पाना है तो वो आना था। पर, पर ये था कि आ, मुझे ऐसा लगता नहीं था कि धर्म परिवर्तन करने की ज़रूरत है या इस्लाम बुरा है। मुझे लोगों से बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई, जो लोगों ने मेरे साथ करा।
लोगों थोड़ा लोगों का ही बताओ कि अ, ऐसा क्या हो गया था कि आपने ये सोच लिया कि अब करना ही पड़ेगा?
आए दिन मेरे दरवाजे पे आना, मुझे उल्टे सीधे बात कहना, मेरे को आकर डराना, मेरे को धमकाना, इस टाइप की चीज़ें मेरे साथ होती थी।
हम्म।
ज़बरदस्ती मुझे नमाज़ पढ़ने के लिए ले जाया जाता था, पर वो लोग मुझे ज़बरदस्ती जब नमाज़ पढ़ने के लिए ले जाते थे तो मैं मीरा जी को बहुत फॉलो करता था। तो मैंने उनकी एक बात सुनी थी कि उनको मीरा जी को बोला जाता है कि अपने कुल देवी के आगे जब उनकी शादी होती है तो अपने कुल देवी के आगे तुम शीश झुकाओ। तो मीरा जी कहती है कि मैं कृष्ण जी के आगे, मैंने कभी किसी के आगे शीश नहीं झुकाया। पर फिर भी मीरा जी गई तो उसमें त्रिशूल में ही ठाकुर जी के दर्शन हो गए। तो मैं नमाज में भी जाता था तो मैं अपना ठाकुर जी का ही नाम लेता था कि मैं कहा ठाकुर जी मैं तुम्हारे लिए सजदा कर रहा हूँ। वो एक आ, कहते हैं ना कि सजदा करूँ मैं किसको बता जब तू ही सामने नहीं, तो वो वाली सीन थी मेरे साथ कि ठाकुर जी नहीं तो कुछ भी नहीं।
अच्छा।
और आज भी आप मेरे मंदिर में देखोगे मैं सभी देवी देवताओं को प्रणाम करता हूँ, पर जो मेरा मेन लगाव है वो ठाकुर जी से है, और वही मिलेंगे आपको हर जगह।
और आपको झाड़ फूक के लिए भी ले गए थे कि इसको क्या हो गया, कुछ इस पे चढ़ गया, वो बताओ ज़रा।
मुझे आ, मैं हर जगह ये बात बोलता हूँ कि अगर भूत चिपट जाए तो उसका इलाज है, नंद का पूत चिपट जाए उसका कोई इलाज नहीं है, चाहे वो कोई भी हो। तो क्या हुआ ना कि मुझे पहले मधुबन चौक पे एक अस्पताल है, सरोज करके कुछ अस्पताल है, वहाँ पे वहाँ पे छः बजे के आसपास वो बैठते हैं जो दिमाग के डॉक्टर होते हैं, उनको क्या बोलते हैं मुझे याद नहीं है, साइकियाट्रिस्ट।
साइकाइट्रिस्ट।
हाँ, तो उनकी सात सौ रुपये फ़ीस थी उस टाइम पर। उसको मुझे ले जाके दिखाया गया कि ऐसी ऐसी चीज़ें इसके साथ हो रही है, ये ऐसे कर।
क्या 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 बताया उनको, क्या क्या कर रहा?
उन्होंने बताया कि उल्टी सीधी हरकतें करता है, अजीब अजीब चीज़ें करता है, और ये इनकी पूजा पूजा का तो ये बात बताते नहीं कि वैसे कर रखा है ऐसे कर रखा। तो डॉक्टर ने कहा कि ये तो डिप्रेशन में चला गया, हाँ इसको ओवर थिंकिंग की प्रॉब्लम है, और मुझे खामा खा के दवाइयाँ देने लग गया।
अच्छा।
तो आपने डिप्रेशन की दवाइयाँ खाई हैं, और तो उनके साइड इफ़ेक्ट क्या होते थे?
हाँ खाई है मैंने।
क्योंकि आप डिप्रेशन में तो आप थे ही नहीं।
उनके साइड इफ़ेक्ट्स आज ये हैं कि मुझे आधी चीज़ें याद नहीं रहती। मुझे पहले पहले मैं जब कीर्तन करता था ना तो तीन घंटे का प्रोग्राम बिना डायरी देखे पूरे भजन गा देता था। अब नहीं होता, बीच बीच में भूल जाता हूँ।
देखना पड़ता है।
हाँ, क्यों उसमें क्या होता है कि आदमी है ना हमेशा नशे में रहेगा, आप बैठे हो ना, आप बोल रहे हो और मेरे को कुछ पता ही नहीं।
नींद के नशे में रहता है।
हाँ, नींद के नशे में रहेगा आदमी, बेचैनी रहेगी उससे खा के, मतलब वो दवाइयाँ अलग ही, मतलब मैं क्या बताऊँ कि मैं कौन सी दुनिया में, मुझे ना दिन का पता ना रात का पता।
तो वो आप ले क्यों रहते जब आपको पता है कि आप सही हो?
ज़बरदस्ती, ज़बरदस्ती, ज़बरदस्ती खिलाई जा रही थी कि नहीं खाएगा तो तू ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, तू खा।
खिलाई जा रही थी आपको ज़बरदस्ती? अच्छा।
फिर उससे बात नहीं बनी। फिर जैसे आस पड़ोस में होता है ना, अरे इसको तो कुछ लग रहा है कि शैतान आ गया इसके ऊपर, शैतान आ गया, कोई भूत आ गया है, कोई वो आ गया है।
क्या इसको?
तो वो फिर मुझे आ, हमारे मौलवी मौलाना थे, उनके पास ले गए। वो कह रहे हाँ इस पे तो आ गया है। मैंने मैंने कहा नहीं क्या होगा। तो फिर उसके बाद से वो झाड़ फूक फलाना ढिमकाना, इसको सिर्फ आ, उससे उससे दूर रखो, काफिरों से दूर रखो इसको। काफिरों में से हिंदू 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 जो मुस्लिम इज़्म को फॉलो नहीं करते वो काफिर है, वो सब काफिर है।
काफिर कौन होते हैं एक बार बत हिंदू। वो सब काफिर है।
फिर वो किसी कोई भी धर्म की हो, सिर्फ ज़रूरी नहीं हिंदू की बात हो, कोई भी धर्म।
हिंदू, क्रिश्चियन, सिख, कोई भी सब।
पता है क्या कि हिंदू को ज़्यादा बोला जाता है, क्यों? क्योंकि हिंदू सनातन आदि भी अंत भी सनातन ही है, मतलब पहले से भी था और अब भी है। तो सनातन का जो है तो सनातन ज़्यादा है, बाकी अन्य धर्मों से सनातन पुराना, तो सनातन पे ज़्यादा लागू होता है।
अच्छा।
कि वो काफिर है।
हाँ, वो काफिर है।
अच्छा।
हाँ, हमारे को बोला भी जाता था कि हम बचपन में आ, कि हिंदू से दोस्ती नहीं करनी।
अच्छा, बोलते थे ऐसे?
हाँ हाँ,
और क्या क्या बोलते थे?
कि आ, मैं अगर कहीं जाऊँ तो हिंदू के साथ नहीं रहना, हिंदू काफिर होते हैं, जो ये मूर्ति होती हैं शैतान होती हैं।
अच्छा।
हाँ, इनको नहीं इनको नहीं पूजना चाहिए, गुनाह है ये बहुत ज़्यादा। ये चीज़ हमें बचपन से ही चीज़ सिखाई जाती है हमें। ये एक छोटे छोटे बच्चे को ही पता है। और कोई दोगलापन करे कि नहीं ऐसा नहीं होता, ये नहीं होता, वो नहीं होता, तो भैया ये तो दोगलापन है, जो हकीकत और रियलिटी है। और जो सुनने वाले भी होंगे अपने दिल से पूछेंगे तो ये बात रियलिटी है, वो खुद जानेंगे, अंदर आत्मा तो उनकी बोलेगी।
ये बात पेरेंट्स ही सिखाते हैं या ये मदरसे में और वहाँ सिखाई जाती है?
ये बात आपको हर जगह मिलेगी।
गांव में, शहरों में, हर जगह।
हाँ, आपको पेरेंट्स नहीं सिखाए सिखाएंगे तो आपको आपका दोस्त सिखा देगा।
मतलब मोहल्ले में यही थिंकिंग है।
हाँ, ये चीज़, यही यही थिंकिंग्स है।
अच्छा।
हमारे उधर तो ऐसा था कि हिंदू को किराया भी नहीं देते थे घर, कि हमारे घर की रोजी रोटी छिन जाएगी। हमारे इधर था ये चीज़, बाकी कहीं हो या ना हो, ये चीज़ तो था।
तो इसके पीछे क्या आइडियोलॉजी थी कि छिन क्यों जाएगी, वो तो रह ही रहा है बस।
क्योंकि आ, वो काफिर है ना,
अच्छा।
काफिर को जैसे आ,
और तुमने उसको पनाह दे दी तो फिर।
हाँ, फरिश्ते नहीं आएंगे,
अच्छा।
फरिश्ते घर के अंदर नहीं आएंगे, फरिश्ते रूठ जाएंगे,
अच्छा।
ये सारी चीज़ें चलती हैं।
तो जब आपका झाड़ फूक वो हो रहा था तो वो क्या कहते थे, क्या समझाते थे आपको, क्या करते थे?
वो एक ही टॉपिक को लेके बैठते थे कि तुम्हें काफिरों से नहीं मिलना, तुम्हें ये हो गया, तुम तावीज़ें बना बना कर दी मुझे काफ़ी सारी, बार बार गया, किसी ने पर्ची लिख कर दी कि यहाँ टांगो, ये करो, वो करो, फलाना करो, ढिमकाना करो, किसी ने कुछ करी, कोई किसी ने मुझे पीटा भी,
अच्छा।
कि अंदर क्या है वो बाहर निकले <laughs> होगा जब तो निकलेगा। बेचारा मैं चिल्ला रहा था, किसी को दया ना आ रही थी, जब होगा तब तो निकलेगा ना।
बिल्कुल सही बात है।
अब उनको मैं कैसे बताऊं कि मुझे नंद का पूंछ चिपटा हुआ है, इसकी कोई इलाज ही नहीं है, ना इलाज है ये। तो ये सारी चीज़ें चली। उसके बाद से
तो इस टाइम पे आप आराम से मतलब कुछ बोलते नहीं थे उस टाइम पे कि मतलब भागते नहीं थे वहां से, या फिर कि जो हो रहा है वो सहते थे?
भैया मैं क्या भागूँ, डिप्रेशन की गोली खिला के पहले ले जाई गई है, जहाँ मर्जी वहाँ जाओ।
अच्छा।
मुझे तो अलग सी बेचैनी थी, मैं भी जाता था कि क्या पता मुझे कुछ बेचैनी सी हो रही है अंदर से, क्या हो रहा है मुझे।
हाँ। अच्छा।
फिर भी उसमें क्या होता था कि मैं, मुझे नींद, डिप्रेशन की दवाई डालने के बाद भी नींद नहीं आती थी। फिर मैं भजन चला के सोता था, फिर वो सुबह पूरी रात भजन चलता हुआ, एक के बाद दूसरा चलता हुआ, फिर सुबह आके देखेंगे तो फिर कहेंगे फिर इसी पे आ गया ये।
अच्छा, तो आप भजन चला के सोते थे वैसे एक टाइम पे?
मुझे अब भी आदत है कि मैं रात को अगर सोता हूँ तो मैं एक भजन चला के सोता हूँ या हनुमान चालीसा चला के सोता हूँ, तभी नींद आती है। और वो चलता चलता रहता है, मैं सो जाता हूँ।
अच्छा।
तो आपने भक्ति मतलब तब भी छोड़ी नहीं बिल्कुल भी।
नहीं बिल्कुल ये चीज़ तो आ, मैं क्या, ठाकुर जी की कृपा होगी, क्योंकि हमारे मेरे अंदर इतना सामर्थ्य नहीं है कि इतने लोगों से लड़ना, इतना झगड़ना, और ख़ास करके इन जहाँ पे हर बंदा एक है। सनातन में एकता नहीं है, पर वहाँ पे बहुत ज़्यादा एकता है।
ऐसा क्यों कह रहे हो आप सनातन में एकता नहीं है?
सनातन में एकता इसलिए नहीं है कि देखो, कह लो कि कोई चीज़ होती है, मैं ये हकीकत बात बोलूँगा, मेरे साथ कोई विरोध भी हो तो मुझे कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि सच तो सच है कि अब तो खैर बहुत हिंदू जगह है, पर अब भी बाकी है, क्योंकि जब किसी के साथ कुछ होता है ना तो कोई साथ नहीं देता। ये चीज़ मैंने देखा है।
को- बताओ आप।
मेरे साथ मेरे साथ धमकी आई थी, मेरे साथ बहुत सारे लोग उस टाइम पे खड़े थे कि फेमस है ये, फलाना है, ढिमकाना है, बहुत सारे लोग, इवन मेरे हज़ार कॉन्टैक्ट्स में लोग होंगे। एक एक बंदे को मैंने फ़ोन करा कि आ, मेरे साथ रिपोर्ट लिखवाने चल लो, कोई नहीं गया, कोई एक बंदा नहीं। आधे लोगों ने तो इवन फ़ोन बंद कर दिया था, मेरा नंबर ब्लॉक। जो अपने थे, जो मुझे अपने वो कहते थे हम तेरे माँ बाप हैं, ये हैं वो हैं, कुछ टाइम तक साथ भी दिए, मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि नहीं दिया उन्होंने, कुछ टाइम तक दिया। जब मेरे पे कुछ बात आई ना तो कोई साथ नहीं, मैं एक, एक अकेला मैं खड़ा था, ठीक है। मैंने रिपोर्ट लिखवाने गया मैं दिल्ली के अंदर, और रिपोर्ट लिखवाने गया उसकी
और रिपोर्ट इस चीज़ की कि आपको धमकी आ रही है, क्या था वो?
मुझे धमकी, वो बंदा मुझे धमकी दे रहा है, मेरे पास उसकी अभी है रिकॉर्डिंग्स, वो धमकी दे रहा है कि शाम तक तुम्हें मरवा दूंगा, तुम खत्म हो जाओ, अपने सारे चैनल में डिलीट मारो।
अच्छा।
हम्म। वो है मेरे पास उसकी पूरी वीडियो पर, पर उसके नंबर के साथ किया, और ना आज तक वो नहीं पकड़ा गया। शेयर काफ़ी लोगों ने करा। और आप कह रहे हो कि
और इसने अ, उन्होंने इसीलिए ही करा क्योंकि आप कन्वर्ट हो गए, या क्या रीजन था बेसिकली?
यही है, कन्वर्ट हो गया।
हाँ।
मैं एक चीज़ कहता हूँ कि अगर कोई हिंदू देखना अगर कन्वर्ट हो जाता है ना, मुस्लिमिज्म में चला जाता है, तो हिंदू को तो मतलब भी नहीं होता
हाँ।
कि उसने कन्वर्ट करा या उसको गाली गलौज कर रहे हैं या कुछ भी कर रहा है, वो भूल जाता है। पर यहाँ पे कोई कन्वर्ट हो रहा है, कन्वर्ट होने का रीज़न ये कि सब किसी को हक है कि अपने जीवन अपने हिसाब से जीने का।
तो मेरा भी यही है कि मैं अपने हिसाब से जीना चाहता हूँ।
हाँ, अगर कोई होना चाहता है और वो पूरा डेडिकेटेड है कि हाँ भाई मुझे इसमें कन्वर्ट होना है, तो उसको फ्री होल्ड है कि भाई फ्रीडम है ना पर्सनल आदमी की।
ऐसा कुछ नहीं है, ये तो वैसे हम लोग बोल रहे हैं ना, पर ये नहीं है कि सेकुलरिज्म सिर्फ सोशल मीडिया पे आपको देखने को मिलेगी, बाकी आपको रियलिटी में इस टाइप की कोई चीज़ें नहीं होती। वो फ़ोन आएगा, धमकी देंगे, मेरे पास तो बहुत मीठे बन के आते हैं लोग, फिर आप क्यों आ गए, आप घर वापसी करो। मुझे पाकिस्तान से दीन की दावत आ रही है, जिन खुद भूखे मर रहे हैं वो मुझे दीन की दावत दे रहे हैं।
दीन की दावत क्या होता है?
दीन की दावत में तो ऐसा होता है कि दीन की दावत का मतलब हो गया कि इस्लाम में आप वापस आ जाओ, मैं आपको ऑफ़र दे रहा हूँ कि आप आ जाओ।
पैसे पैसे वगैरह?
कोई बाहर से था, कोई
नहीं, पैसे वगैरह ऑफर करते हैं, क्या करते हैं ऑफर?
दीन की दावत देते हैं, आपकी जो चीज़ की दिक्कत होगी वो मैं पूरा कर दूंगा, आपको जो चीज़ की प्रॉब्लम पड़ रही है वो मैं आपको दूंगा, आप हाँ वापस कन्वर्ट हो जाओ।
बस आप वापस कन्वर्ट हो जाओ। और पाकिस्तान से भी आती है आपको धमकी?
पाकिस्तान से वही तो पाकिस्तान का ही तो वहाँ का आदमी दे रहा था, वही तो मुझे हंसी आ गई कि भाई वहाँ पे आटा खाने को उनको नहीं मिल रहा या मुझे दीन की दावत दे रही है।
नहीं, धमकी ये तो ये कह रहे हैं कि मैं ये तो वैसे ऑफर कर रहे हैं ना कि मैं आप, हाँ, और भी कोई धमकी?
ये तो धमकी एक तरह का धमकी है। तो धमकी की जहाँ तक की बात आती है वो डेली आती रहती है, अब फ़र्क नहीं पड़ता, आदत पड़ गई इन सब चीज़ों को झेलने की। और मेरा मानना एक चीज़ मैंने मान लिया कि भाई जब मौत है ना वो आनी होगी तो कहीं से भी आ जाएगी, और नहीं आनी हो तो कभी नहीं आएगी। और भरोसा सिर्फ ठाकुर जी पे है, तो जो होगा राधा रानी करेगी, और जो कर्मों के हिसाब जो मैंने कर्म करूँगा उस हिसाब से मुझे मिलेगा। अगर मेरी मौत किसी जिहादी के हाथ लिखे तो जिहादी के हाथ ही होगी, तो वही चीज़ है।
भाई आपने बताया कि आप कन्वर्ट करते टाइम अपने रिलीजन को आप हरिद्वार भी गए थे, तो वहाँ पर क्या प्रक्रिया की आपके साथ, वहाँ पे क्या क्या चीज़ें की गई थी वो बताइए ज़रा।
पहले हमारे को आ, बाल मुड़वाते हैं।
अच्छा, वो हरिद्वार में हुआ था?
हाँ, उसके बाद से आ, शिखा रखते हैं और आप गंगा स्नान करते हो। फिर उसके बाद से जो पंडित जी है वो अपनी विधि विधान से आपको मंत्र वंत्र बुलवाएंगे और आ, हवन होगा। फिर उसके बाद से आप
और ये कितना लंबा होता है था प्रोसीजर?
ज़्यादा टाइम नहीं लगता, डेढ़ दो घंटे का होता है।
डेढ़ दो घंटे में आप मतलब ऑफिशियली आपका कन्वर्ट हो गया था?
कन्वर्टेशन तो खैर नहीं कह सकते, घर वापसी यही है। और दूसरी चीज़ है क्योंकि पहले हम सनातनी थे तो घर वापसी आती है, कन्वर्टेशन तो कोई नाम की चीज़ नहीं है।
हाँ।
और जैसे कि आप हरिद्वार की बात कर रहे हो तो ये सिर्फ ये होता है कि शुद्धिकरण, जो हमने पहले गौ मांस खा रखा है ये चीज़ का, इसकी इसका शुद्धिकरण हमारे को होता है और ये कहीं करवाना चाहिए। मुझे लगता है कि हमें शुद्ध तो अपने आप को करवाना ही चाहिए।
तो फिर जब आप कन्वर्ट हुए, फाइनली हो गए, ऑफिशियली हो गए, फिर कैसा लगा आपको? क्या मतलब क्या फीलिंग थी उस टाइम?
मुझे तो बहुत अच्छा लगा कि चलो भाई मैं सनातन में आ गया और पूरी तरीके से आ गया, अब मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी। पर मुझे पता नहीं कि आगे लोग और भी बैठे हुए हैं दिक्कत करने के लिए, तो घर की दिक्कत थी, अब तो पूरा जितने भी देश में मुस्लिम हैं सब जगह से, अब तो सब जगह से ही दिक्कत करनी स्टार्ट हो गई है मुझे।
अच्छा।
तो अभी आप वृंदावन जाते हो?
हाँ, मैं वृंदावन दो ढाई महीने बाद मैं वहाँ शिफ्ट भी होने वाला हूँ।
अच्छा, अरे वाह।
तो महीने में कितनी बार जाना आना तो वृंदावन लगा ही रहता है।
और अभी आप करते क्या हो प्रोफेशनली?
मैं प्रोफेशनली मैं आ, मैं भजन सिंगर तो नहीं बोलूँगा, मैं कृष्ण संध्या वगैरह करता हूँ मैं, क्योंकि मैंने सीखा हुआ नहीं है, पर फिर भी प्रभु की दया से अच्छा चल जाता है, लोग मुझे बुलाते हैं।
तो कोई भजन सुनाओ।
पहलाद सा बनू प्रभु हनुमंत सी भक्ति हो, गाऊं भजन में झूम के मेरी मीरा सी मस्ती हो।
और कोई और कोई भजन कृष्ण जी का?
बहुत सारे ऐसे मैं डिसाइड नहीं कर पाता।
कोई सुनाओ ना, बढ़िया महफिल बैठा हो, कोई कृष्ण जी वाला सुनाओ बढ़िया।
मेरा फेवरेट है ये।
हाँ जी, फेवरेट सुनाओ।
अगर शाम आते ना तुम जिंदगी में, तो कुछ ना रखा था मेरी जिंदगी में, बदल ही गई मेरी दुनिया तभी से, जो नजरे करम की मेरी जिंदगी में।
अरे वाह, क्या बात है, क्या बात है।
भाई वैसे जो आपने बताया था स्टार्टिंग में, आपको एक चिट चिट दिखती थी और उसमें आपको दिखता था कि वो आपको आंख मार रहे हैं, आपको वो एक्चुअल में कृष्ण जी लगते थे, वो उसका उन, उसका क्या हुआ चिट का?
वो चिट मेरे से गायब कर दी गई थी, क्योंकि जब मैं अपने वहाँ गया तो वहाँ पे मेरे से मेरी आदत थी कि मैं हाथ में लेके, क्योंकि डिप्रेशन का नशा रहता था, तो उनको हाथ में लेके मैं सो जाया करता था, तो चिट गायब कर दी गई थी। मैंने बहुत ढूंढा, वो मिले नहीं। तो पर उसकी जगह ठाकुर जी ने मुझे एक लड्डू गोपाल जी दिए, जो उनकी सेवा करता हूँ। मुझे फिर वो चिट की याद नहीं आती, पर हाँ ये चीज़ फील होती है कि शायद वो आज होते तो आज मैं काफ़ी मैच्योर हूँ, तो मैं उनसे कई ऐसी सवाल थी जो मैं पूछता।
लेकिन साथ ही हैं वो आपके अब अभी भी और रहेंगे भी, सबके साथ हैं।
हाँ ये तो है कि साथ ही हैं, रहेंगे भी, वो तो सबके साथ है।
थोड़ा वृंदावन का बताओ, आपको वहां जाके लगा कैसा जब आप गए पहली बार, जब आपने मंदिर गए, आप कौन से मंदिर गए थे आप सबसे पहले?
मैं पहली बार नहीं, पहली बार मैं जब वृंदावन गया हुआ था ना, तो उस टाइम पे मेरे पास किराया नहीं था, साढ़े तीन हज़ार रुपये की सैलरी होती थी, जिसमें एक सिंगल कमरा हुआ करता था दिल्ली में, चौल टाइप।
हाँ।
मेरे ख्याल बाईस सौ रुपये कमरा किराया था, बाईस तेईस सौ रुपये, और मेरे ख्याल कुछ ही पैसे बच पाते थे, बचता भी नहीं था। कई बार तो ऐसा होता था कि सुबह का मैं बिना नाश्ता करे हुए मैंने सालों नौकरी करा है।
अच्छा।
हाँ, क्योंकि उतना सामर्थ्य नहीं था, मैं किसी से बोलता नहीं था। तो उस टाइम पे मैंने पहली बार वृंदावन में जब मैंने सुना था कि मैं एक्चुअली मंदिर जाया करता था अपने उधर के, तो वहाँ आंटी वगैरह बताया करती थी कि वृंदावन में दिखते हैं और ऐसे दिखते हैं, वहाँ पे साख शाख है, वहाँ पे गाय उनकी इंतज़ार करती हैं ठाकुर जी के आने का। तो अंदर से एक ललक लगी कि यार मुझे भी वृंदावन जाना है, मुझे भी उनको देखता देखते कैसे हैं वो। तो मुझे लगा कि यार मुझे जाके एक बार वृंदावन में देखना है कि वो दिखते कैसे हैं। लोग इतनी जब भी जो आता था ना बहुत चर्चा करता था, वहाँ से पेड़े लेकर आता था। मैंने कहा मुझे भी जाना है। उस टाइम भी इतना सोशल मीडिया नहीं चला करता था जो आज ट्रेंड चला हुआ है। तो मैंने कहा कि आ, मैंने आंटी को बोला कि आंटी मुझे भी जाना। तो हमारे उधर क्या था कि औरतें बस से जाती थी, हर महीने का बस होता है, तो उसमें पाँच सौ रुपये उस टाइम पे किराया था आने जाने का।
तो ये आप पुरानी दिल्ली से वृंदावन की बात कर रहे हो, कहाँ पे रहते थे आप इस टाइम?
मैं पंजाबी बाग।
पंजाबी बाग में, अच्छा ठीक है। फिर?
तो वहाँ से मैं बस पकड़ा और मैं वृंदावन पहुँचा। वृंदावन पहुँचने के बाद मुझे देखना था कि मैं जब कैसे दिखते हैं ठाकुर जी। मैं जब वृंदावन में उतरा तो वहाँ पे एक मतलब ऐसा लग रहा था कि जो बिहारी जी को छू के हवाएं आ रही है ना, उसमें कुछ तो बात है।
हाँ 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 बिल्कुल।
हर जगह आदमी ऐसा लगता है जैसे कृष्णमयी हो गया, अलग तरीके की गूंज। रिक्शे वाला भी कह रहा भैया राधे राधे, वो, वो वहाँ पे वृंदावन की एक खासियत रिक्शे वाला नहीं कहेगा भैया राधे, तो वो चीज़ मुझे लगा बहुत, मतलब मैं क्या बताऊं कि, और उसके बाद से जब मैं उतरा तो मुझे लगा बिहारी जी को कब देखने को मिलेगा मुझे। फिर मैं उनके मंदिर गया तो उसके बाद से फिर मैं कहीं जाने के काबिल नहीं रहा। कजरारी तेरी नखियन में भरा हुआ कुछ टोना है, तेरा तो हसन औरों का मरन बस जान हाथ से धोना है। बस वही वाला सिस्टम था उनको देख के। और आज भी सभी जगह चले जाओ, सभी जगह दर्शन कर लो, जो कुछ हमारे वृंदावन के ठाकुर हैं, एक तो बिहारी जी को ना देखो तो मुझे लगता है कि वृंदावन शायद अधूरा है।
वहाँ तो जाना बहुत ज़्यादा जर, मतलब एक है कि जाना ही चाहिए, ज़रूरी भी नहीं बोलूँगा मैं, मतलब वहाँ जाओ और मतलब वहाँ की हवा ही ऐसी है कि भाई भक्ति में लीन हो जाते हो आप पूरा।
हाँ, वहाँ की हवाएं ऐसे बिल्कुल, जो बिहारी जी को टच करके हमारे को टच करे, उन हवाओं में कुछ ऐसी तो बात है। आज जो भीड़ देख रहे हो, पहले इतना भीड़ नहीं हुआ करता, पहले बहुत कम होता था।
हम्म।
अब तो ये ट्रेंड से चल गया है, तो पहले बहुत कम होता। उस टाइम पे मैं जाया करता था, पर मैं छुप के रहा करता था कि भैया पता नहीं,
तो जब आपने फर्स्ट टाइम देखा था उनको तब कैसा फील हुआ जब वो सामने थे आपके?
ये लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता क्यों मेरे आंखों से आंसू निकल रहे थे और मैं बस खड़ा था।
कुछ तो बताओ थोड़ी फीलिंग।
मैं आधे घंटे कम से कम उनको मैं जी भर के देखा, क्योंकि उस समय मंदिर में सुकून था और आज लोग इतनी धक्के मुक्के होते हैं कि अब नहीं हो पाता। पर आधा घंटा मैंने आराम से उनको देखा और उनको देखने के बाद मुझे लगा कि हे ठाकुर जी कुछ ऐसी कृपा करो कि बस मेरा यहीं पे हो जाए। और शायद मुझे लगता है कि अब बहुत जल्दी वो दिन नज़दीक भी आ रहा है कि मैं वृंदावन में रहूँगा। और कहते हैं कि कई जन्मों का पुण्य इकट्ठा होता है, तब एक बार जीव तब वृंदावन आता है। और मेरे साथ कुछ ना कुछ तो होंगे कि मुझे बसने का भी मौका दे रहे हैं ठाकुर जी।
क्या बात है भाई, मज़ेदार।
भाई वैसे आपको कितने साल हो गए आपको कन्वर्ट हुए अभी?
मुझे आ, भक्ति में आए हुए कन्वर्ट हुए हुए
कन्वर्ट हुए हुए।
कन्वर्ट हुए हुए मुझे ज़्यादा नहीं हुआ। कन्वर्ट हुए हुए मेरे ख्याल पाँच साल होंगे।
अच्छा।
अब ज़िंदगी बेहतर है पहले से, जब आप घर छोड़ के आ गए हैं, उनसे थोड़ा दूर हैं, आपको परेशानियां अभी भी आती हैं या आप थोड़ी बेहतर है? क्या
देखो आ, परेशानी की बात है तो, तो मेरे साथ जब तक मेरी सांसें तब तक चलेगी कि यहाँ पे, क्योंकि जो इस्लाम छोड़ता है उसके उसके लिए जीना बहुत कठिन होता है। ये बात तो हकीकत है। पता नहीं किसी ने तीस साल पहले, चालीस साल पहले कोई किताब लिखा था, मुझे तो मैं न्यूज़ में इतना एक्टिव नहीं रहा, उसको अभी मारने की वो थी, तो बताओ तीस साल में लोग भूल नहीं रहे तो मुझे कैसे भूल जाएंगे। तो ये तो ज़िंदगी के साथ चलती रहेगी और जैसा होगा ठाकुर जी वो संभालने वाले हैं और मुझे लगता है वो संभालेंगे भी।
हाँ सही।
सही बात। तो भाई आपको वैसे ही डर नहीं लगता, कंटेंट आप बनाते हो खुल के, आप बताते हो सब कुछ, तो अगर आप वो ना करो तो आपको लगता है कि टेंशन कम हो जाएगी, या कंटेंट बनाने का आपका मेन पर्पस क्या रहता है?
मेरा कंटेंट बनाने का मेरा पर्पस यही रहता है कि लोगों को चीज़ों को बताओ, जो एक्चुअली अब अब आप लड़कियों को देख लो क्या कुछ, मैं मैं मेरी नॉलेज में इतनी लड़कियां हैं जो कन्वर्ट मतलब जो इस्लाम की तरफ हिंदू की गई हुई हैं। अक्सर लड़कियां ही जाती हैं, लड़के क्यों नहीं जाते भाई? लड़के बहुत कम जाते हैं, लड़कियां ही जाती हैं। तो मैं देखता हूँ कि, कि उनको बहकाया जाता है,
ब्रेन वॉश किया जाता।
ब्रेन वॉश। जैसे कि अगर आ, मैंने किसी सपोज या कोई मुस्लिम लड़का है, उसने हिंदू लड़की से शादी करी, तो उसको जन्नत मिलेगा, उसको बहत्तर पर बहत्तर हूर मिलेंगे वर्जन।
अच्छा ये कॉन्सेप्ट है पूरा।
हाँ मैंने तो देखा नहीं, मेरे हिसाब मेरी तो कट गई है, मुझे तो मिलेंगी नहीं।
तो इसमें क्या है थोड़ा और एक्सप्लेन करना
हाँ ऐसा मानते हैं कि भाई आ, मरने के बाद बहत्तर हूरें मिलेंगी आपको, जिन्होंने अच्छा काम कर रखा हो, जिन्होंने नेकी का काम कर रखा हो, जिन्होंने इस्लाम का प्रचार कर रखा हो, उनको बहत्तर हूरें मिलेंगी, बहत्तर हूर वर्जन मिलेंगी। और उसमें क्या कि आ, वो इतनी मतलब कपड़े ऐसे पहनेंगे, उनका सब कुछ दिखेगा, मानसिकता तो देखिए। और
और इसमें ये भी आता है कि अगर किसी हिंदू लड़की से शादी कर ली तो भी आपको
अब ऑब्वियसली आपको जन्नत मिलेगी तो आपको हूरें ही मिलेंगी ना। और वो हूर की खासियत तो देखिए कि वो खारा पानी में भी थूक दे तो वो मीठा हो जाएगा,
ये भी बोला जाता
ऐसा बोला जाता है।
ऐसा बोला जा रहा था। मैंने मैंने तो बोला नहीं, देखो भैया मौलवी मौलाना बोल रहे हैं, मैंने उनके सुना और मैंने आपको बताया, और वो तो गलत बोलेंगे नहीं।
है। अच्छा।
और और क्या चीज़ें होती हैं? मतलब वो क्या ब्रेन वॉशिंग करते हैं ऐसा?
ब्रेन वॉशिंग का ये होता है कि तुम्हारा तुम इसमें क्या हो, तुम्हें तुम्हें जलाया जाएगा, तुम्हें ये करा जाएगा, तुम्हारे को उसमें आओ तुम्हें दफनाया जाएगा, तुम्हारे को इज्जत दी जाएगी, तुम्हारे को ये दी जाएगी, तुम्हारे को वो दी जाएगी। पर इज़्ज़त कहाँ है मुझे नहीं पता लगता कि कितनी दी जाती है, सबको पता है किसको कितना इज़्ज़त मिलता है। तो वही सारी चीज़ें बता बता के लड़कियाँ, और लड़कियाँ भी थोड़ी हो जाती हैं। आप कई वीडियो देखोगे ना तो उसमें कहेंगे तुम्हें क्या, मैं तो हूँ। आपने मैं अभी कुछ वीडियो देख रहा हूँ कि मुस्लिम, अगर कोई मुस्लिम लड़की है और किसी अगर उसने कलावा बांध रखा उसके साथ बैठी भी है, तो वो लोग खुले रोड पे वीडियो बनाते हैं।
अच्छा।
हाँ मैंने देखा है कि भाई हिंदू के हिंदू वो क्या चलता है उसको क्या बोलते हैं कि भगवाधारी और लफ्ज़ जिहाद क्या बोलते हैं उसको, वो उसका भी आजकल वो चल रहा है कि ये दिखा रहे हैं कि देखो हिंदू के साथ, वो चाहे वो दोस्त हो।
देखा ही आपने?
और हिंदू में देख लो कि किसी लड़की को बोला भी जा रहा है कि तू उसके साथ क्यों है, तो उल्टा उसको बोल रही है कि तुम्हें क्या, हमारे को कोई मतलब नहीं है, तुम्हें तुम कौन होते हो, हाँ मेरा जो कुछ भी है। ऐसी भी चीज़ें सामने आ रही हैं। तो मुझे लगता है कि इन सब चीज़ों, हालांकि मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि जो भी कन्वर्ट होती हैं या जो भी हो रही हैं, बाद में रोने के सिवा कुछ नहीं है। मेरे घर में दो दो हैं, मुझे पता है क्या हालत होती है।
अच्छा। तो मतलब क्या रोने किस वे में कह रहे हो आप कि परेशान रखते हैं, कैसे रखते
देखो परेशानी की बात यह है ना कि आप वो चीज़ नहीं कर सकते। अगर आपका एक भाई है तो आप राखी नहीं बांध सकते।
हैं? अच्छा।
हाँ, अब कई लोग बोलेंगे सेकुलर लोग के, कई मुसलमान भी राखी बांधते हैं, मुसलमान कभी आरती की थाली नहीं घुमाता राखी बांधते समय, वो तो एक कंपलसरी एक धागा बांध दिया, आप नहीं बांध सकते।
हाँ।
अगर आप बुद्ध प्रस्ती कर रहे हो, यानी बुद्ध प्रस्ती का मतलब अगर आप पूजा पाठ कर रहे हो तो आप कन्वर्ट नहीं हुआ, आपके बच्चे जायज़ नहीं होंगे। अगर जो हिंदू लड़की अगर वो मुसलमान में कन्वर्ट नहीं होती है तो उनके बच्चे जायज़ नहीं होते। आप अगर किसी को डाउट हो मेरी बातों पे, वो ex muslim के चैनल पे जाएँ, उनसे पूछे, वो पूरा तर्क बताएंगे, पूरी जिनसे पेज में लिखी हुई है उन पेज में बताएंगे। क्योंकि मैंने पूछा था मेरे में कोई है तो वो मेरे ख्याल
जायज़ नहीं होते मतलब?
मतलब जैसे कि शादी से पहले के बच्चे,
अच्छा अच्छा।
अच्छा।
हाँ वही माने जाएंगे।
अच्छा। तो वो तब माने जाएंगे जब वो कन्वर्ट होगी तो ये अब ये असली ये हाँ तब माना
अगर कन्वर्ट हो जाएगी तो वो बच्चे जायज़ हैं, अगर कन्वर्ट नहीं होंगे, वो लड़की हिंदू है और लड़का मुसलमान है, अगर उन दोनों ने शादी कर लिया तो उनके बच्चे जायज़ नहीं माने जाएंगे।
भाई वैसे ऑफिशियली कन्वर्ट होने के बाद आप बनाते हैं सारे फेस्टिवल्स, दिवाली और
हाँ, दिवाली वाली सब मैं मनाता हूँ।
अपने दोस्तों के साथ कैसे बनाते हो, कुछ बताओ ना।
नहीं, मैं ज़्यादातर मैं अकेला रहना ज़्यादा पसंद करता हूँ क्योंकि भक्ति में हूँ तो मैं ठाकुर जी से ज़्यादा मतलब रखता हूँ। दोस्त यार मेरे बहुत ही कम है, और जब मुस्लिम में थे एक दो, मैं सोचता था कि सही है, वो लोग भी गायब हो गए।
अच्छा। तो बेसिकली अभी आप अकेले हो?
हाँ, मैं अकेले रहता
अभी अभी सब बढ़िया है, अभी आपको मन से अच्छा लगता है।
हाँ, मन से अच्छा लगता है, अपना हरि नाम प्रचार करता हूँ। जो मुझे लगता है खुल के जीना चाहिए वो मुझे सनातन ने दिया, जिसमें फ्रीडम है, चीज़ों को सही समझ, नॉनवेज नहीं खाना, जो बाकी जैसी चीज़ें हैं, जैसे कुछ ऊट पटांग बातें नहीं है कि हमारे को तो हमारा ये लगता है कि अगर हम मरने के बाद हमारे को सामा शाम मिलेंगे, बैकुंठ मिलेगा, वर्जन बहत्तर हुरे नहीं चाहिए मुझे, हमारे सामा शाम मिल जाए वही बहुत है।
हम्म। हम्म। <laughs>
शादी करेंगे आप?
मैंने इस बारे में अभी कुछ सोचा नहीं है, आपकी पता नहीं आगे स्थिति हो नहीं हो।
हाँ।
और मैं मैं तो सोचता हूँ कि मैं ना ही करूँ, कोई फ़ायदा नहीं है करने का।
क्यों ऐसा क्यों लगता है?
अब देखो ऐसा कि पहली बात तो एक करते हैं तो आप लोग ही बता दोगे लफ्ज़ याद, और दूसरी चीज़ ये कि क्या ज़रूरत है, अपना थोड़ी रही थोड़ी बीती जाए, ठाकुर जी के चरणों में ही बीत जाएगी।
हम्म।
अब जब मैंने इतना कुछ छोड़ा है फिर उसी मोह माया में आके फंसूँ तो फिर क्या फ़ायदा।
सही बात है।
करेक्ट।
सही है भाई, बढ़िया, आपसे बात करके बहुत मज़ा आया।
पर भाई आप सही है, कट्टर सनातनी हो भाई आप, लव you है आपको।
<laughs> अच्छा है भाई, बल्कि मैं तो कहता हूँ अच्छा इंसान होना ज़्यादा ज़रूरी है, और आप ऐसी अच्छी राह पे चलते रहो और ठाकुर जी आपके साथ हैं ही, तो ऐसे ही उनका नाम आप लेते रहो और ज़रूर अच्छा अच्छी ज़िंदगी बीतेगी। लोगों को अगर जिन लोगों को भाई की ज़िंदगी से जुड़ना है तो इनका YouTube चैनल भी है और Instagram का लिंक भी है, वो हम डिस्क्रिप्शन में डाल रहे हैं, आप जाइए इन्हें फॉलो करिए और हम ऐसे ही मज़ेदार podcast आपके लिए लाते रहेंगे। और भाई मैं एक जाते जाते एक चीज़ पूछना चाह रहा हूँ, जब जब से आप कन्वर्ट हुए हो, क्या और भी लोगों के आपके मैसेज आए हैं, कॉल आए हैं कि भाई हम भी होना चाहते हैं?
मेरे पास बहुत सारे मुस्लिम के कॉल आते हैं। इवन एक सलमा खातून नाम की महिला है, वो तो मुझे फ़ोन करती है कि भैया एकादशी कब है।
अच्छा।
हाँ मैं भी व्रत रखती हूँ। ऐसे बहुत सारे हैं, पर खुल के आ, खुल के नहीं आते, खुल के ज़िंदगी इसलिए नहीं जी पाते कि उनको पता है कि कोई मार जाएगा, कोई कुछ कर जाएगा, तो ये डर बना रहता है।
अच्छा।
काफ़ी सारे आते हैं, पर मैं ये कहता हूँ कि भैया देखो तुम्हारे अंदर हिम्मत है तो तुम खुल के आओ, ना तो मुझे बदनाम तो मत करो, उल्टे में लोग मुझे कहेंगे मैं कन्वर्ट करवा मैं कन्वर्ट करवा रहा हूँ।
कि आप करवाते हो। सही बात है,
जिसको आना खुल के आओ भाई, जैसे मैं आया ना किसी का डर, मौत का अगर डर है तो भैया घर बैठे रहो। वो कहते हैं ना कि आ, अगर प्यार करना है तो सरेआम करो, नहीं करना तो फिर घर में आराम करो, वही वाली बात है।
बिल्कुल बिल्कुल।
सही बात है भाई।
चलो जी, मिलते हैं अगले podcast में।
चलो जी मिलते हैं नए podcast में, till then bye bye.
Subscribe कर देना।
Subscribe कर देना।
जय श्री कृष्णा, राधे राधे।
जय श्री कृष्णा, राधे राधे।